अचे, N का जो मतलब है, तो N का जो मतलब होगा याद रखे, N से याद करना हिंदी में लिखता हूँ, निर्मान, क्या लिखोगे? निर्मान, यहां से क्या है विहार, तो निर्मान विहार वाले MP के MP है ना, निर्मान विएर वाले MP रोज सोते रहते हैं, वैसे मेरा दिल किया था इस बात के साथ, कि निर्मान विएर वाले MP पैसा लेते हैं, है ना, तो इसका अधर रूपीज है, आर के सकत क्या है, लेकिन फिर ना किसी को क्यों बतनाम करा, तो इसका अंतर क्या कर देंगे, सोते रहते हैं, आप मेरे बच्छे N का जो मतलब होगा, वो होगा number ability, क्या बोला जाता है number ability, तो इसे याद रखना, क्या बोला जाएगा number, जो V का मतलब होता है, वो कहलाती है आपकी verbal ability, उसके बाद जो W है, इसको बोला जाता है मेरे बच्छे word ability, जो M है, इसको बोला जाता है, M से memory ability, उसके बाद जो P है, उसको बोला जाता है perception, perception ability, उसके बाद R, R का मतलब क्या होगा, reasoning की ability, क्या बोला जाएगा reasoning, और जो S होता है उसको बोला जाता है Special Ability तो ये लो कैसी लगी भाई आगा दिमाग में अरे यार RS से रोईत सार लिखोगे ये भी कर सकते हो तुम लेकिन आगा दिमाग में तो इसको मतलब Number Ability, Verbal Ability, Word Ability, Memory Ability, Perception Ability और उसके बाद क्या हो जाएगा आपका Reasoning Ability और Last में क्या जाएगे Special Ability आगा वे दिमाग में तो याद रखने इस वाले बात को जब भी याद तो Group Factor Theory जो Intelligence किया है कभी भूल जाओ तो याद रखने निर्मान वियार वाले MP रोज सोते रहते हैं मतलब जब भी जाओ सोते रहते हैं है ना चलिएगा आगे के लिए रियाद रहेगा भी बोलो yes or no आगे के लिए रियाद रहेगा भी बोलो yes और no